नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। अब अस्पतालों में ही मिलेंगे Remedesivir Injection. अगले 48 घंटे तापमान के लिहाज से रहेंगे भारी। केंद्र सरकार ने तय किया बिहार में ऑक्सीजन देने का कोटा। आज पंचायती राज दिवस पर मिलेगी बिहार के गांव को बड़ी सौगात। पटना IGIMS में भर्ती सभी कोरोना पेशेंट का मुफ्त में होगा इलाज। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। अब अस्पताल में ही मिलेंगे Remedesivir Injection. सूबे में कोरोना संकट के बीच Remedesivir Injection की मांग भी बढ़ती जा रही है, जिस कारण इसकी कालाबाजारी के मामले भी सामने आ रहे हैं। इसे देखते हुए बिहार सरकार ने बड़ा फैसला किया है। इसके तहत अब यह इंजेक्शन मरीजों के आधार पर सीधे अस्पताल को मुहैया कराया जाएगा। इस संबंध में राज्य औषधि नियंत्रक रविंद्र कुमार सिन्हा ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इसके तहत राज्य के अस्पतालों और मरीजों को यह इंजेक्शन सहजता से मिल सके, इसके लिए अस्पतालों को कोविड मरीजों की संख्या के आधार पर यह इंजेक्शन मुहैया कराया जाएगा। इसके लिए सभी अस्पतालों को गूगल फॉर्म शीट पर मरीजों का विवरण अपने अस्पताल के ईमेल आईडी से सरकार को मुहैया कराना होगा, जिसके बाद इस मेल और मरीज की संख्या के आधार पर कंपनी के डिपो की ओर से जिले के प्राधिकृत स्टॉकिस्ट को ही रेमडेसिविर उपलब्ध कराया जाएगा। इससे कालाबाजारी पर भी रोक लगेगी। कोरोना से लड़ते हुए महिला BDO ने हारी जिंदगी की जंग। कोरोना संक्रमण से कोई भी अछूता नहीं है। यह बीमारी लोगों से भेदभाव नहीं करता है। यही कारण है कि आम लोग हो या प्रशासनिक अधिकारी, जरा सी लापरवाही आपको नुकसान पहुंचा सकता है। सूबे में कोरोना से मौत का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। इसी कड़ी में सिवान जिले के हुसैनगंज की महिला BDO Manisha प्रसाद की कोरोना से मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि बीते कई दिनों से वह कोरोना से जंग लड़ रही थी। आज सुबह पटना के एक निजी अस्पताल में उनकी मौत हो गई। आपको बता दें कि शुक्रवार को स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त सचिव रविशंकर चौधरी की मौत कोरोना से हो गई थी। 58 साल के रविशंकर चौधरी कोरोना से संक्रमित होने के बाद अस्पताल में भर्ती थे, जहां उनकी मौत हो गई। इसके पहले नालंदा जिले के नूरसराय प्रखंड के BDO Rahul Kumar की भी मौत कोरोना से हो चुकी है। अगले 48 घंटे तापमान के लिहाज से रहेंगे भारी। सूबे में सतह पर पछिया हवा का बहाव हो रहा है। इससे अगले 48 घंटे तक तापमान बढ़ सकता है। हालांकि इस दौरान लू के बहने के आसार नहीं है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 27 अप्रैल से एक बार फिर पुरवैया हवा चल सकती है, जिससे तापमान में गिरावट दर्ज होगी। 27 अप्रैल से बिहार और हिमालय के तटवर्ती क्षेत्र में पश्चिमी विक्षोभ के चलने के आसार हैं। इस दौरान आज से पछिया हवा के चलने के बाद भी प्रदेश में लू की स्थिति तो नहीं होगी, लेकिन अधिकतम पारा सामान्य या फिर सामान्य से 1-2 डिग्री से अधिक हो सकता है। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र पटना के मुताबिक अगले 24 घंटे में राज्य के पूर्वी भाग में आंधी पानी के आसार हो सकते हैं। राज्य में 18 साल से ऊपर सभी लोगों को टीका लगवाने में होंगे 5000 करोड़ रुपए खर्च। बिहार सरकार ने 1 मई से 18 से लेकर 45 साल के लोगों को कोरोना वैक्सीन मुफ्त में लगाने का ऐलान किया है। अनुमान के मुताबिक सरकार को इस पर लगभग 5000 करोड़ का अतिरिक्त खर्च करना होगा। इसे लेकर टीका निर्माताओं को टीकाकरण के लिए भुगतान किस तरीके से किया जाए, इस पर अभी वित्त विभाग और स्वास्थ्य विभाग द्वारा मंथन किया जा रहा है। अधिकारियों की माने तो टीकों की आपूर्ति के लिए टीका निर्माताओं को सीधे तौर पर भुगतान किया जा सकता है या फिर राज्य सरकार को भारत सरकार के माध्यम से भी भुगतान करने की सुविधा दी गई है। अनुमान के अनुसार लगभग 6 करोड़ के आसपास लोगों को टीका लगाया जाएगा और वैक्सीन की 2 डोज के लिए प्रति व्यक्ति 800 रुपये देने होंगे। Bihar Me Ka Ba song fame Neha Singh Rathore की मदद को आगे आए तेजस्वी यादव। Bihar Me Ka Ba गीत गाकर चर्चे में आने वाली लोक गायिका neha singh rathore का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है, जिसमें वे फूट फूट कर रो रही हैं। दरअसल neha singh rathore ने कल देर शाम अपने ट्विटर अकाउंट पर अपना एक वीडियो डाला, जिसमें उन्होंने अपनी मां का कोरोना से पीड़ित होने और बेहतर इलाज करवाने की मदद करती हुई गुहार लगाती नजर आ रही हैं। जिसके बाद ट्विटर पर उनके वीडियो को प्रसिद्ध कवि डॉक्टर कुमार विश्वास ने देखने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ तेजस्वी यादव से नेहा के लिए मदद मांगी, जिसके कुछ ही मिनटों बाद ही तेजस्वी यादव हरकत में आए और उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी के विधायक neha singh rathore की मां के इलाज का सारा बंदोबस्त करने में लग चुके हैं, उन्हें इलाज की हर सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। Patna high court करेगा महामारी से निपटने की व्यवस्था की निगरानी। कोरोना महामारी से निपटने, ऑक्सीजन की आपूर्ति और अस्पतालों में बेडों की उपलब्धता बढ़ाने के लिए राज्य सरकार द्वारा अब तक के इंतजामों से Patna high court संतुष्ट नहीं है। इसे लेकर हाईकोर्ट ने अब निर्देश दिया है कि हाईकोर्ट की एक ईमेल आईडी बनाई जाएगी और उसे मीडिया के जरिए प्रचारित किया जाएगा। उस मेल आईडी पर अस्पतालों से बेड, ऑक्सीजन एवं दवा आपूर्ति की स्थिति की रिपोर्ट मंगाई जाएगी। हाईकोर्ट ने कहा कि प्रदेश भर के जिस भी अस्पताल में ऑक्सीजन समेत मरीजों के इलाज की व्यवस्था में कमी की बात आए तो उसकी सूचना तुरंत हाईकोर्ट के ईमेल आईडी पर मंगाई जाएगी। हाईकोर्ट प्रशासन सूचना देने वाले उक्त अस्पताल के संबंधित जिले के डीएम को फौरन सूचित करेगा और जरूरी सुविधाएं मरीजों को दिलाने का निर्देश देगा। अस्पतालों में ऑक्सीजन एवं बेड की कमी की आ रही खबरों के आधार पर Patna high court ने यह पहल की है। आज पंचायती राज दिवस पर मिलेगी बिहार के गांव को बड़ी सौगात। देश भर में आज के दिन को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के तौर पर मनाया जा रहा है। देश में पहला राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2010 में मनाया गया था। वहीं आज इस उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार को आज बड़ी सौगात देने जा रहे हैं, जिसके तहत बिहार में भी संपत्ति स्वामित्व योजना का शुभारंभ आज से होने जा रहा है। इस मौके पर प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संपत्ति स्वामित्व योजना को लॉन्च करेंगे। इस योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि का सर्वे होगा, मैपिंग की जाएगी, फिर लोगों को उनकी संपत्ति, जमीन और मकान का एक प्रॉपर्टी कार्ड दिया जाएगा, जिसमें उनकी जमीन से संबंधित पूरी जानकारी रहेगी और कई लाभ भी मिलेंगे। इसके साथ ही बिहार के कई पंचायतों को आज विभिन्न क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जाएगा।
राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेजों में इस बार भी नामांकन में हो सकती है देरी। बिहार के सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों में सत्र 2021-22 में भी नामांकन प्रक्रिया में विलंब होने के आसार हैं। कोविड-19 के कारण पिछले सत्र में भी नामांकन में देरी हुई थी, वहीं इस सत्र में भी लेट से नामांकन होने की संभावना बढ़ गई है। दरअसल जेईई मेन के स्कोर पर ही बिहार के सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों में छात्रों का एडमिशन होता है, लेकिन जेईई मेन अप्रैल सत्र का एग्जाम फिलहाल नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने टाल दिया है। वहीं इस बार 4 चरणों में जेईई मेन का आयोजन किया जा रहा है। छात्र के जिस चरण में बेहतर अंक प्राप्त होंगे उसी चरण के प्राप्त अंकों के आधार पर कट ऑफ निकाला जाएगा। इस कारण जेईई मेन के दोनों चरणों की परीक्षा कब होगी उसी पर बिहार इंजीनियरिंग कॉलेजों का एडमिशन प्रक्रिया निर्भर करता है। बताते चले कि राज्य के 38 सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों के करीब 10,000 सीटों पर जेईई मेन के स्कोर पर ही एडमिशन होगा। केंद्र सरकार ने तय किया बिहार में ऑक्सीजन देने का कोटा। देश भर में ऑक्सीजन की समस्या को देखते हुए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों के लिए मेडिकल ऑक्सीजन का कोटा तय कर दिया है। इसके तहत बिहार के लिए प्रतिदिन 194 टन मेडिकल ऑक्सीजन का कोटा निर्धारित किया गया है। केंद्र के द्वारा बिहार स्वास्थ्य विभाग को लिखे पत्र के मुताबिक बिहार को अपने उत्पादन के अलावे झारखंड के बोकारो और जमशेदपुर के साथ ही साथ पश्चिम बंगाल के बर्नपुर और दुर्गापुर स्थित सेल के प्लांटों से ऑक्सीजन की आपूर्ति की जाएगी। इसके लिए बिहार के अपने प्लांटों से 34 टन ऑक्सीजन की आपूर्ति भी की जाएगी। इसके अलावा केंद्र के पत्र के अनुसार पश्चिम बंगाल के लिए 308 टन, राजस्थान के लिए 245 टन, उत्तर प्रदेश के लिए 798 टन और मध्य प्रदेश के लिए 643 टन ऑक्सीजन का आवंटन किया गया है, जबकि बिहार के लिए मात्र 194 टन ही ऑक्सीजन का कोटा तय किया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले राज्य सरकार ने केंद्र से 300 टन ऑक्सीजन का कोटा तय करने की मांग की थी। राज्य में अभी ऑक्सीजन की 72 टन की मांग प्रतिदिन है। सीएम नीतीश कुमार के ऐलान पर तेजस्वी ने ट्वीट कर साधा निशाना। राज्य में मरीजों की बढ़ती संख्या और कोरी सुविधा को लेकर सीएम नीतीश कुमार अब अपने ही एक घोषणा में फंस गए हैं। दरअसल सीएम नीतीश कुमार ने ट्वीट कर आईजीआईएमएस पटना में भर्ती सभी कोविड-19 के मरीजों का मुफ्त में इलाज करवाने का ऐलान किया है, जिसे लेकर एक बार फिर से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सीएम को अपने निशाने पर ले लिया है और उनके ट्वीट को रिट्वीट करते हुए कहा कि अधूरी जानकारी मत परोसिए, यह भी बताइए कि मात्र 100 बेड यानी कि केवल 100 मरीजों के लिए ही यह कथित सुविधा उपलब्ध है। दरअसल आईजीआईएमएस में 100 बेड पर कोविड मरीजों का इलाज हो रहा है। इसको लेकर ही बेड की कमी को लेकर तेजस्वी ने सरकार पर हमला बोला है। पटना आईजीआईएमएस में भर्ती सभी कोरोना पेशेंट का मुफ्त में होगा इलाज। बिहार की राजधानी पटना स्थित इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि आईजीआईएमएस में सभी कोरोना मरीजों का मुफ्त में इलाज होगा। इसकी घोषणा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्वयं शुक्रवार को ट्वीट कर की है। उन्होंने कहा कि आईजीआईएमएस में भर्ती मरीजों के सभी चिकित्सीय सेवाओं और दवाओं पर हुए खर्च का वहन राज्य सरकार करेगी। आपको बताते चले कि आईजीआईएमएस में कोरोना संक्रमित मरीजों को कोविड मार्कर जांच के लिए 5000 रुपये देने पड़ते थे, जो कि अब निःशुल्क होगा। पहले यहाँ मरीजों को Remedesivir Injection बाजार से खरीदना पड़ता था, वह भी निःशुल्क मिलेगा। इसके अतिरिक्त अब सभी प्रकार की पैथोलॉजी और रेडियोलॉजी जांच और आवश्यक दवाई के लिए भी कोई चार्ज नहीं देना होगा।
सोनू सूद ने दे दी कोरोना को मात। कोरोना काल में लोगों के सामने मसीहा बनकर उभरने वाले अभिनेता सोनू सूद बीते दिनों खुद ही कोरोना संक्रमित हो गए थे, मगर उन्होंने टेस्ट पॉजिटिव होने के महज एक हफ्ते के अंदर कोरोना वायरस को हरा दिया है। सोनू ने इंस्टाग्राम पर यह खुशखबरी अपने फैंस से शेयर की है। बता दें कि सोनू ने 17 अप्रैल को कोरोना पॉजिटिव होने की खबर दी थी। वहीं 23 अप्रैल को उनका कोरोना टेस्ट नेगेटिव आ गया। सोनू ने पॉजिटिव आने के 10 दिन पहले ही वैक्सीन भी लगवाई थी। पॉजिटिव होने के बाद भी सोनू आइसोलेट होकर घर पर केयर कर रहे थे। इस बीच वह लोगों की मदद भी करते जा रहे थे। मुजफ्फरपुर जिला कोर्ट में कोरोना की दस्तक के बाद होगी वर्चुअली सुनवाई। मुजफ्फरपुर कोर्ट में कोरोना की दस्तक होने के कारण 30 अप्रैल तक वर्चुअल मोड में ही सुनवाई करने का फैसला लिया गया है। इसे लेकर जिला एवं सत्र न्यायाधीश की ओर से एक पत्र भी जारी किया गया है। वहीं जिला बार एसोसिएशन के दोनों संगठनों ने पत्र जारी कर आग्रह किया था कि 30 अप्रैल तक किसी मामले की सुनवाई में अनुपस्थिति पर कोई प्रतिकूल आदेश जारी नहीं किया जाए, जिसे लेकर जिले में सभी मामलों की सुनवाई 30 अप्रैल तक वर्चुअल मोड में होगी। जिला जज ने इस दौरान मोबाइल को हमेशा ऑन रखने को भी कहा है। इसके अलावा सभी तृतीय और चतुर्थ वर्गीय कर्मचारियों को जारी रोस्टर का पालन करने को कहा गया है। जिन कर्मचारियों की ड्यूटी रोस्टर में नहीं लगी है उन्हें भी मोबाइल ऑन रखने को कहा गया है। इसके साथ ही कोर्ट परिसर के सैनिटाइजेशन का आदेश भी दिया गया है। राजस्थान रॉयल्स को लगा बड़ा झटका। आईपीएल 2021 में शुरुआत से ही खराब फॉर्म में चल रही राजस्थान रॉयल्स को एक बड़ा झटका लगा है। टीम के स्टार खिलाड़ी जोफ्रा आर्चर आईपीएल से बाहर हो गए हैं। अब राजस्थान टीम को बाकी बचे हुए मुकाबलों में जोफ्रा आर्चर के बिना ही खेलना पड़ेगा। इस बात की जानकारी इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने दी है कि आर्चर अब आईपीएल के लिए इस साल भारत नहीं लौटेंगे। आर्चर की दाहिने हाथ की 29 मार्च को सर्जरी की गई थी और पिछले हफ्ते उनको फिर से अभ्यास शुरू करने की मंजूरी नहीं मिली थी। वहीं राजस्थान के स्टार ऑलराउंडर बेन स्टोक्स भी उंगली में चोट के कारण आईपीएल 2021 से बाहर हो चुके हैं, जिसके बाद राजस्थान रॉयल्स के लिए यह सीजन मुश्किल भरा हो सकता है। देश भर से आए कोरोना के रिकॉर्ड तोड़ मामले। भारत में कोरोना वायरस संक्रमण का कहर जारी है और हर दिन बढ़ती मौत का आंकड़ा लोगों को डरा रहा है। देश में पिछले 24 घंटे में 2624 मौतें हो गई हैं और 3.46 लाख से ज्यादा संक्रमण के नए केस आए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटे में कोविड-19 के 3,46,786 नए मामले सामने आए हैं। तो वहीं 2624 नई मौतों के बाद कुल मौतों की संख्या अब तक 1,89,544 हो गई है। वहीं देश में वर्तमान में एक्टिव मामलों की कुल संख्या 25,52,940 हो चुकी है। वहीं डिस्चार्ज हुए मामलों की कुल संख्या 1,38,67,997 हो चुकी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आज शाम आईपीएल में खेले जाने वाले मैच में राजस्थान रॉयल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स में से किस टीम का पलड़ा भारी है? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।